Hi friends, this is Nainraj and welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। साथ में आप हमारे Telegram ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे के रखा है, और इंस्टाग्राम पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हो। साथ में WhatsApp Community का मैंने ग्रुप डाला हुआ है, आप लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लिंक देख सकते हो, लिंक से आप ज्वाइन कर सकते हो। और आप भी यहाँ पे व्हाट्सएप पे जो भी trading के रिलेटेड अपडेट होंगे सब सारे आपको जो है वो मिलते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जो है वो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे। हालाँकि हैज़ा हमें trading में अगर आप देखो तो ये हमें trading में काम नहीं आने वाला है, लेकिन फ्रेंड्स अभी अगर आप देखो कि अगर trading में आप जा रहे हो, trading में अपना एक कैरियर बना रहे हो, तो कैरियर पे क्या रहेगा आपका कि फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आप कैरियर बनाना चाहते हो trading पे, तो trading में आपको हर एक चीज़ की नॉलेज जो है वो होना कंपलसरी है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले अगर आप देखोगे आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा different entities. अगर मैं थोड़ा ब्रीफिंग में बता दूं कि different entities होता क्या है। जो भी एक कंपनी अगर स्टार्ट होती है, कंपनी छोटी से छोटी कंपनी को बड़ी कंपनी में लेने में जो भी डिफरेंस बिटवीन रहते हैं, बीच बीच में क्या क्या लेवल्स रहते हैं, क्या क्या होता है, वो सारा जो है हम यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले फ्रेंड्स अगर आप देखोगे कंपनी सबसे पहले आती है प्रपोर्टशिप। जो ये कंपनी रहती है, इस कंपनी का मतलब है कि इस कंपनी छोटी है और कंपनी का मालिक एक है। फ्रेंड्स अगर कोई प्रपोर्टशिप कंपनी है तो उसका मालिक जो है वो सिर्फ एक ही मालिक है। अभी फ्रेंड्स दूसरी आ जाती है हमारी पार्टनरशिप कंपनी। दूसरी पार्टनरशिप कंपनी में फ्रेंड्स जैसा कि नाम ही इंडिकेट कर रहा है पार्टनरशिप, आप यहाँ पे देखिए कि इसका नाम ही इंडिकेट कर रहा है कि भाई ये कोई पार्टनरशिप, ये पार्टनरशिप पे कंपनी जो है वो चलाई हुई है। तो पार्टनरशिप पे क्या रहते हैं फ्रेंड्स, एक से ज़्यादा अगर जैसे फॉर एग्जांपल दो लोग हों तो दो लोग अगर कोई कंपनी चला रहे हैं तो उसे हम पार्टनरशिप जो है वो कंपनी उसे बोलते हैं। अभी फ्रेंड्स पार्टनरशिप कंपनी में तीसरा अगर आप देखोगे तो तीसरा लेवल आ गया प्राइवेट लिमिटेड। प्राइवेट लिमिटेड का क्या रहता है फ्रेंड्स, अगर मान के चलो आपने एक कंपनी स्टार्ट की है और कंपनी स्टार्ट करने के लिए अब आपको फंडिंग की ज़रूरत पड़ेगी। फॉर एग्जांपल हम देखेंगे अभी एक टाटा जो कंपनी है, अगर टाटा कंपनी को फंडिंग की ज़रूरत पड़ी तो टाटा कंपनी में जो फंडिंग की ज़रूरत पड़ेगी तो अभी वो कहाँ से लेंगे, इन्वेस्टर से उठाएंगे। अभी वो क्या करेंगे, कंपनी में क्या रहता है, जैसे आपने देखा कि कंपनी के शेयर्स रहते हैं, अभी वो कंपनी के शेयर्स देंगे। अभी मान के चलो मेरी कंपनी के एक लाख के शेयर्स हैं, तो एक लाख के शेयर में से मैंने आपको कुछ परसेंटेज, जैसे मान के चलो मैंने आपको अगर दे दिया, मैंने अपनी कंपनी का सौ शेयर दे दिए या हज़ार शेयर दे दिए, मैंने हज़ार शेयर का अगर आपको एक परसेंट अगर आ गया तो कंपनी की आपकी ओनरशिप जो है वो एक परसेंट है। कंपनी जितनी भी ग्रोथ करती जाएगी उसका एक परसेंट। अभी जैसे कंपनी ग्रोथ करेगी तो कंपनी का शेयर ग्रोथ करेगा, तो ऑटोमेटिकली आपकी जो है वो अर्निंग बढ़ती जाएगी। अभी मान के चलो किसी के पास कंपनी के फोर्टी परसेंट शेयर हैं, किसी ने फोर्टी परसेंट कंपनी के शेयर्स लेके रखे हैं। हालांकि जब भी कोई कंपनी आईपीओ लॉन्च करती है, जैसे आप देखो कि जब भी आईपीओ लॉन्च होता है, कभी कभी आप दस हज़ार में आपको एक शेयर भी नहीं मिलता है, कभी दो शेयर, कभी दस शेयर मिल जाते हैं। तो वो डिपेंड करता है फ्रेंड्स वहाँ पे। अभी हम जो देख रहे हैं ये प्राइवेट लिमिटेड का जो कंसेप्ट हम देख रहे हैं, तो इस पे क्या रहेगा, जब भी कोई कंपनी लॉन्च होती है तो वो अपना क्या करती है, यहाँ पे आपको शेयर्स देती है और आपसे फंडिंग उठाती है। लेकिन फ्रेंड्स ये जो फंडिंग रहेगी वो फंडिंग सिर्फ हम पर्सनल अपने फैमिली मेम्बर या कहीं से अगर आप ले रहे हो तो आप उन्हें ही दोगे। तो ये आप क्या करोगे, जो भी कंपनी के आपने यहाँ पे अगर ये लेके रखें, शेयर्स लेके रखें प्राइवेट लिमिटेड पे, तो वो सिर्फ एक सिंगल पर्सन, जैसे अभी आपके पास हैं तो आपके पास ही शेयर जो है वो रहेंगे, आप शेयर किसी और को यहाँ पे दे नहीं सकते, तो वो गया आगे प्राइवेट लिमिटेड। अभी फ्रेंड्स यहाँ पे दूसरा एक टर्म आ गया प्राइवेट लिमिटेड से पब्लिक लिमिटेड। अभी फ्रेंड्स पब्लिक लिमिटेड से अभी आपने कंपनी स्टार्ट की, कंपनी की आपने फंडिंग उठानी है, फंडिंग आपको चाहिए तो कंपनी का आपने शेयर्स निकाले। अभी शेयर्स निकाल के आपने पब्लिक को दिए कि जिस जिसने भी शेयर्स लिए वो शेयर्स करके जो भी शेयर लेगा तो वो फंडिंग आपको आएगी। अब शेयर्स आपने दिए तो कंपनी में आपको फंडिंग की ज़रूरत चाहिए थी, जितनी भी कंपनी बढ़ेगी तो कंपनी ऐसे ग्रोथ करेगी, उसे हम पब्लिक बोलते हैं। लेकिन फ्रेंड्स वहाँ पे एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टर्म आ जाती है जिसे हम यहाँ पे बोलते हैं कि जब भी आप किसी कंपनी का शेयर्स लोगे तो आप एक चीज़ चेक करोगे कि कंपनी जो है वो लिस्टेड पब्लिक लिमिटेड है या नहीं। अब लिस्टेड पब्लिक लिमिटेड क्या हुआ फ्रेंड्स, अभी मान के चलो यहाँ पे आपने कंपनी के जो भी शेयर्स लिए, जैसे आप पर्सनल में आपने शेयर लिए या पब्लिक कंपनी को कर रहे हैं लेकिन विदाउट लिस्टेड है, अगर लिस्टेड नहीं है तो आपने जो भी यहाँ पे शेयर्स लिए पब्लिक लिमिटेड के, अपने अपने फैमिली मेम्बर को शेयर दिए या किसी बाहर भी दोस्त वगैरह को पब्लिक लिमिटेड के भी अगर आपने शेयर्स दिए तो अभी आप उन्हें बेचोगे कहाँ पे। अभी फॉर एग्जांपल जैसे आपके पास, मैं आपको सिंपल एग्जांपल में समझाऊंगा, यहाँ पे आपके पास अभी यूएसडीटी है, आपके पास अगर यूएसडीटी है तो आप के पास यूएसडीटी आप कहाँ पे जाके बेचोगे। अभी आपको मैंने आपको यूएसडीटी दिए तो आप कहाँ पे बेचोगे, किसी एक्सचेंज पे। लेकिन आपके पास अगर कोई ऐसा कॉइन है वो जो एक्सचेंज पे ही नहीं है तो उसे आप कहाँ पे बेचोगे, नहीं सिर्फ आप होल्ड करके रख सकते हो। तो आप क्या चेक करोगे कि ये कॉइन जो है या आपके पास जो भी करेंसी है ये एक्सचेंज पे है या नहीं। आप चेक करोगे ना पहले कि एक्सचेंज पे है या नहीं। अभी आपके पास मैंने आपको डॉलर दिए और वो कुछ यूएसडीटी जैसे हमारे है तो यूएसडीटी आप कहीं भी अपने एक्सचेंज पे दोगे, लेकिन मैं आपको कोई नया कॉइन दे रहा हूँ तो आप कहाँ पे देखे चेक करोगे, बाइनेंस पे है, वजीरएक्स पे है, लिस्टेड है या नहीं। अभी ऐसे हम क्या करेंगे, वो देखेंगे कि कंपनी लिस्टेड है या नहीं। लिस्टेड होने का मतलब है कि कंपनी यहाँ पे लिस्टेड है। जैसे लिस्टेड का भी रहेगा, इसका हम पूरे डिटेल्स में आगे देखेंगे। लेकिन अभी आप सिंपल से समझिए कि सबसे पहले आपने देखना है कंपनी लिस्टेड है या नहीं। अब कंपनी बीएसई या एनएफ जिसके साथ भी अगर यहाँ पे लिस्टेड है तो आप पहले वो चेक करोगे। अभी अगर यहाँ पे लिस्टेड कंपनी होगी तो आप क्या करोगे, अपना शेयर जो है वो बेच सकोगे। आपने किसी और को, अगर आप अपना शेयर बेचना चाहते हो तो कंपनी अगर लिस्टेड है तो तभी कोई जाके खरीदेगा। जैसे सिंपल आप एक्सचेंज पे आप समझिए कि आपके पास यूएसडीटी डॉलर है, अगर वो लिस्टेड है वहाँ पे तो तभी आप उसे पी टू पी करके किसी को बेचोगे। सेम अगर आपके पास शेयर है और आप उन्हें बेचना चाहते हो तो उसके लिए सबसे पहले आप चेक करोगे कि पब्लिक लिमिटेड कंपनी है। अगर पब्लिक लिमिटेड कंपनी होगी तो जो भी आपके पास शेयर है आप उन्हें जो है वो बेच पाओगे। तो फ्रेंड्स ये थी हमारे पास कुछ टर्म जो कि आप स्टार्टिंग से अगर आप कंपनी स्टार्ट करते हो जिसमें सिंगल ओनर आ गया, पार्टनरशिप पे अगर आप करते हो, आपकी पब्लिक लिमिटेड है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, या आपके पास लिस्टेड कंपनी है, सबसे मेन चीज़ है जो जो चीज़ें आपने चेक करनी है वो है। और एट द एंड पे जाके अगर आपकी सबसे ज़्यादा कोई भी आप शेयर लेते हो तो आप चेक करोगे कि लिस्टेड पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, अगर वो होगी पब्लिक लिमिटेड कंपनी तो तभी आप अपने शेयर्स को बेच पाओगे। तो फ्रेंड्स आज के जो टॉपिक में हमने डिस्कस किया, आज आपके जो मेन हमारा आउटपुट निकला, आज का हमारा यही आउटपुट निकला कि हमने डिफरेंट टाइप्स की कंपनीज़ में देखी कि किसका आपने शेयर जो है वो लेना है और क्या क्या आपने चेक करना है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी और जो भी हम आपके लिए कोर्सेज क्रिएट कर रहे हैं, जो भी आपके लिए वीडियोज़ आ रही है, अगर आपको ये अच्छी लग रही है तो आप भी अपने फैमिली फ्रेंड्स जो भी trading सीखना चाहते हैं, आप हमारी वीडियो उनके साथ शेयर कर सकते हो। Thank you friends.